हर साल 26 दिसंबर से शुरू होने वाले टेस्ट को बॉक्सिंग डे टेस्ट कहा जाता है फिर चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में क्यों ना खेला जा रहा हो लेकिन सवाल ये है कि बॉक्सिंग डे टेस्ट आखिर होता क्या है क्यों आखिर 26 दिसंबर से शुरू होने वाले टेस्ट माच को बॉक्सिंग डे टेस्ट कहते हैं अभी ऐस्टेलिया और दक्षिन अफ्रीका के बीच मेलबन फुकेट ग्राउंड पर खेला जा रहा टेस्ट भी बॉक्सिंग डे टेस्ट ही है लेकिन क्या है इसका इतिहास तो आपको बता दे कि आमतोर पर बॉक्सिंग डे क्रिस्मस के अगले दिन को कहा जाता है अब क्रिस्मस होता है 25 दिसंबर को मतलब अगला दिन हुआ 26 दिसंबर और उसे कहते हैं बॉक्सिंग डे जो की ग्रेट बिटेन से हित ऑस्टेलिया न्यूजिलेंड दक्षिन अफ्रीका कैनेडा जैसे तमाम राष्ट मंदल देशों में मनाया जाता है और इसी तर्च पर इस दिन से शुरू होने वाले टेस्ट माच को बॉक्सिंग डे टेस्ट कहते हैं बॉक्सिंग डे का ये जो नाम है इसे लेकर कुछ कहानिया है एक कहानी के मताबिक चर्च में रखे बॉक्सिस को क्रिस्मस के अगले दिन खोला जाता है इसलिए इस दिन को बॉक्सिंग डे टेस्ट कहते हैं या फिर बॉक्सिंग डे कहते हैं और उस दिन जो टेस्ट माच होता है उसे boxing day test match कहते हैं वहीं दूसरी कहानी ये है कि Christmas वाले दिन जो लोग बिना चुटी लिए काम करते हैं उन्हें अगले दिन, Christmas के अगले दिन box के रूप में gift दिया जाता है और साथ ही उन्हें परिवार के साथ समय बिताने के लिए उस दिन चुटी दी जाती है इसलिए इसे boxing day कहते हैं साफ है कि boxing day को लेकर अलग अलग धारनाए हैं boxing day test match की शुरुवात वैसे 1950 में हुई थी उस समय हर साल ये test match जो है boxing day test match नहीं खेला जाता था सिर्फ शुरुवात हुई थी 1950 में पहला जो boxing day test match था वो ऑस्टेलिया और इंग्लिंड के बीच में खेला गया था जिसमें ऑस्टेलिया ने जीत दर्ज की थी 1952 में साथ अफरीका ने ऑस्टेलिया के खिलाफी अपना पहला boxing day test match खेला था इस match में दक्षिन अफरीका ने जीत हासिल की थी फिर 1968 में boxing day test match खेला गया 1980 वो साल था जब इसे हर साल खेलने की परंपरा शुरू हुई 1980 से हर साल जो है boxing day test match खेला जाता है तब से ऑस्टेलिया, इंग्लिंड, दक्षिन अफरीका की टीमें लगातार boxing day test match खेल रही है टीम इडिया भी गाहे बागाहे boxing day test का हिस्सा बनती रही है boxing day test का आज के दिन टीम इडिया से सिर्फ इतना ही नाता है कि इस test match में दक्षिन अफरीका अगर हार जाती है जो अभी Melbourne में चल रहा है, Australia और दक्षिन अफरीका के बीच में अगर दक्षिन अफरीका हार जाती है तो टीम इडिया को WTC यानि की World Test Championship के final के लिहास से फायदा होगा और सिरीज में 01 से पिशल रही, अगर दक्षिन अफरीका इस सिरीज में एक भी test match नहीं जीत पाती है तो पिटीम इडिया सिर्फ Australia को हरा कर ही World Test Championship के final में पहुँच सकती है Australia को अभी जो है 4 test match की series खेलने, इसके बाद भारत आना है जहां पर यह decide होगा कि भारत जो है वो WTC finals में पहुचेगा या नहीं